दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा whatsapp पर online होकर सभी लोगों को पुराना last seen कैसे दिखाते हैं। आप whatsapp पर online रहेंगे, अपने किसी खास दोस्त के साथ चैट करेंगे और आपके जो दूसरे whatsapp फ्रेंड है उनको आपका पुराना last seen दिखाई देगा, उन्हें पता नहीं चलेगा कि आप online हैं। आपके दूसरे whatsapp फ्रेंड आपको whatsapp पर मैसेज करेंगे, आप उनके सारे मैसेज पढ़ लेंगे लेकिन उनको पता नहीं चलेगा। इस तरह से आप whatsapp पर सभी लोगों को ऑफलाइन दिखाई देंगे, सभी लोगों को आपका पुराना last seen दिखाई देगा, सभी लोगों के मैसेज आप पढ़ लेंगे लेकिन मैसेज पर ब्लू टिक नहीं लगेगा। और ये सारे काम आप online रहकर कर सकते हैं। अब दोस्तों whatsapp के अंदर ऐसी कोई भी सेटिंग नहीं होती है जिसकी मदद से हम whatsapp पर पुराना last seen दिखा पाए। इसके लिए आपको अपने whatsapp पर एक ट्रिक लगाना होगी। ये ट्रिक लगाने के लिए आपको एक छोटी सी ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम है हाइड। इसका डाउनलोड लिंक मैंने आपको video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ऐप को यूज कैसे करते हैं ये सीखना जरूरी है। आपको इस तरह से स्लाइड करना है। ऐप को ओपन करने के बाद एनेबल पर क्लिक करना है, यहां पर स्क्रीन पर टैप करना है, यहाँ हाइड ऐप दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको परमिशन की सेटिंग को ऑन करना है, अलाउ पर क्लिक करना है, बैक आना है। अब यहाँ पर फिर से अलाउ करना है, ओके पर क्लिक करना है, यहाँ पर नीचे यूज this folder पर क्लिक करना है, अलाउ पर क्लिक करना है, ऐप ओपन हो जाएगा, ऐप को बंद कर देना है। अब यहाँ पर मेरे पास तीन मोबाइल है, सब कुछ मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देख लीजिए, मेरी चैट मैंने ओपन किया इस फोन में, तो आप देखेंगे last seen purana दिखाई दे रहा है चार बजकर आठ मिनट, जबकि टाइम हो रहा है पांच बजकर एक मिनट। इसी तरह से यहाँ पर दूसरे फोन में हम ओपन करते हैं चैट, तो यहाँ पर भी मेरा last seen purana ही दिखाई दे रहा है। अब ये लोग मुझे whatsapp पर मैसेज करेंगे, मैसेज मैंने किया, यहाँ से भी कर लेते हैं मैसेज, मैसेज यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब इनके मैसेज पढ़ने के लिए हमें whatsapp को ओपन नहीं करना है। whatsapp ओपन करेंगे तो फिर last seen चेंज भी हो जाएगा, हम online दिखाई भी देंगे और मैसेज पर ब्लू टिक भी लग जाएगा। इसके लिए हमें क्या करना है, जो ऐप हमने डाउनलोड किया है ऐप को ओपन करना है, यहाँ पर whatsapp वाले सेक्शन में आना है। जो भी आपको whatsapp पर मैसेज करेगा उन सभी लोगों की चैट आपको यहाँ पर दिखाई देगी। अब राहुल की चैट को हमने ओपन किया, मैसेज को पढ़ लिया, मैसेज पर आप देखेंगे ब्लू टिक नहीं लगा है और last seen भी पुराना ही दिखाई दे रहा है। इसी तरह से यहां पर हम समीर की चैट को ओपन कर लेते हैं, तो आप देखेंगे मैसेज को हमने पढ़ लिया, मैसेज पर ब्लू टिक नहीं लगा है, last seen purana दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इस तरह से अगर आप अपने किसी खास दोस्त के साथ चैट करना चाहते हैं तो आप चैट करते रहिए। यहां पर हम दोनों चैट कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन तीसरा बंदा, इसको कुछ पता नहीं चल रहा है क्योंकि last seen इस बंदे को मेरा पुराना ही दिखाई दे रहा है, इसको मैं online भी दिखाई नहीं दे रहा हूं। इस तरह से आप किसी के साथ चैट करेंगे तो सभी लोगों को आपका पुराना last seen दिखाई देगा, ठीक है। अब जो दूसरे whatsapp फ्रेंड है वो आपको whatsapp पर अगर मैसेज कर रहे हैं तो उनके सारे मैसेज आपको आएंगे। आप तो अपने खास दोस्त के साथ चैट कर रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं, मैसेज जा रहे हैं। यहां से आप इमोजी भी सेंड कर सकते हैं, यहां पर आपको कीबोर्ड में इमोजी भी मिल जाते हैं, ठीक है। और जो तीसरा बंदा आपको whatsapp पर मैसेज कर रहा है उसके सारे मैसेज आपको यहां पर आएंगे, उसकी चैट को ओपन करके आप उसके सारे मैसेज पढ़ सकते हैं।
उसको पता नहीं चलेगा कि आपने उसके सारे मैसेज पढ़ लिए, क्योंकि आपका last seen purana ही दिखाई देगा। ठीक है, अब ये तो बात हुई, अगर आपको whatsapp पर कोई मैसेज करता है, आप अगर किसी का मैसेज रिसीव करते हैं तो ही आप उसके मैसेज का रिप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं purana last seen दिखाकर किसी को मैसेज करना तो कैसे करेंगे? इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, इस ऐप को बंद करना है, आपको अपने फोन में गूगल असिस्टेंट को एक्टिवेट करना है। इसके बाद होम बटन पर आपको एक सेकंड के लिए दबाना है, माइक पर क्लिक करके आपको बोलना है सेंड मैसेज। जैसे कि यहां पर मैं कर रहा हूं, आप देख लीजिए, सेंड मैसेज। इस तरह से पेज ओपन होगा। यहां पर पिक ए कॉन्टैक्ट, इस पर क्लिक करना है, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन हो जाएगी। अब यहां पर आपको उस बंदे का नाम सर्च करना है जिसे आप मैसेज करना चाहते हैं, उसके नाम पर आपको टैप करना है। अब यहां आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, whatsapp को सिलेक्ट करना है। अब यहां पर आपको अपना मैसेज टाइप कर देना है। मैसेज टाइप करने के बाद आपको यहां पर सेंड बटन मिलेगा, सेंड पर क्लिक करना है, उस बंदे को मैसेज चला जाएगा। अब वो आपको मैसेज का रिप्लाई कर देगा। अब उसका मैसेज आप हाइड ऐप के अंदर आकर देख सकते हैं और आप उसके साथ चैट को कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, चैट को मैंने ओपन किया, अब हम दोनों यहाँ पर चैट कर सकते हैं। आपका purana ही last seen दिखाई देगा, किसी को पता नहीं चलेगा कि आप whatsapp पर online है। ऐप का डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।